वक्त आपको बता रहे हैं इंदोर से दिली हाईकमान ने बैठक बुलाई है वीजेपी की बड़ी बैठक है इंदोर के सभी विदायकों मंत्रियों की बैठक बुलाईगा यह थोड़ी देर में यह बैठक शुरू होने वाली है विजेवर की समेट सभी नौ विदायक इसमें सुबह केलाश विजेवर की जो हैं वो प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए नजर आये थे मिधिलेश गुपता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं उनसे बात करते हैं मिधिलेश इन दोर से एक खबर आती है कि दिली हाईकमान ने बीजेपी की बड़ी बैठक बुल देखिए अगर अच्छे कांधी बम की बात करें अच्छे कांधी बम ने नामंकदन वापिस लिया उसके अबास पूरे देश में इसकी चर्चा रही है पूर लोग सबस्क्री का सुमित्रा महाजन का बयान भी अचानक रहता है दो तीनों दो दो से तीनों ते उनके बयान स लिए तो पिछले अगर एक सब्सक्रा की बात करें तो इंदोर में इंदोर को लेकर देश में चाचा चल रही खास तूर पर जो कुछ इंदोर में सियासी कटना करब हुआ पिलाल आज की सासा आज बड़ी प्रेस वारता की गई लेकिन अच्छानक थे विदान सभा एक में अभी कारकरता से मेलन चल रहा था तमाम बीजेपी के जो पदादिकारी हों वहाँ पे मौझूद थे लेकिन दिल्ली हाई कमान से एक फोन आता है कि सारे नौ वज़े से ये वीडियो कॉनपेसिंग से बैटक सुरू की जाएगे सब को सूचना देरी जाए सभी विदायक सामीन लोंगे नो के नो विदायक रहेंगे जिसमें दो मंत्री हैं तुल्सित लावट और केलाश विजय वरगी और इस पूरे बैठक को पुरी तरीके से गोपनी रखा गया है किसी को भी जहां पर ये बैठक रखी जाने की इजाज़त नहीं है लेकिन अचानक से दिल्ली हाई कमान जी तरीके से पेठक लाई है यह अपने आप में कई चीजे सवाल करें कर रही है कई चीजों को लेकर जो चाका की जारी थी चाए ने वालाई क्या से जुड़े कुछ चीजों पर आ जी चाहिक जरें है को दाँनों करने लेकिन देखे का दोरा भी है दोजी नीट की परिक्षा में बड़ी लापरवाही सामने आई, मेडिकल की सबसे बड़ी परिक्षा यहां पर हो रही थी और इसमें बहुत बड़ी लापरवाही, परिक्षा के दौरान दो प्रश्ण पत्र दे दिये गए, पहले प्रश्ण पत्र को चात्रों ने घंटे सॉल किया, और एक घंटा बीता उसके बाद दूसरा प्रश्ण पत्र दे दिया गया चात्रों ने हंगामा किया आप चात्र दोबारा एक्जाम कराने की मांग करने लगे हैं स्वामी आत्मान अने दिमाद्विक स्कूल का ये मामना है बड़ी खबर की बात करते हैं उजयन में कार में भीशन आग लगे थी श्रधालू से भरी एक आड थी जिसमें आग लगे कार जिलकर स्वाहा हो गए दमकल ने आग को काबो में कर लिया महाकाल के दर्शन उजयन में करने के लिए लूब आते हैं और उसके बाद जब ये लौट रहते तब ही हाथा हुआ श्रधालू जो है वो सुरक्षत है कॉंग्रिस प्रवक्तार आधिका केड़ा कि सबसे पहले करेंगे बात जिन्होंने आज एक बड़ा बम भोड़ दिया कॉंग्रिस को छोड़ दिया सुशील आनंद शुकल से विवाद के बाद इस्तीफा तो दिया लेकिन ये सुशील आनंद शुकल का से उनका जो विवाद हुआ उस विवाद से ज्यादा उनका राम मंदिर पर अपने कि आइने गालों का विरूद किया जाता है कंगर्स में मुझे नियाए नहीं मिलेगा ये कह दिया गया ये प्रस कॉण्फरेंस करने की बात उनहों डाली कि मैं प्रेस कानफरेंस करूंगी और उसमें बड़े खुलासे करूंगी ये भी उनों ने कहा हैं तो बहुत सारे खुलासे करने हैं ये भी सोच रखा है राधिका खेडा ने लेकिन राधिका खेडा से विवात को लेकार कॉंग्रिस संचार प्रमुक सुशील आनंद शुक्ल का पक्ष जानना भी जरूरी है वो कह रहे हैं कि राधिका मेरी छोटी बेहन है वो पार्टी में रहें या बाहर जाएं वही सम्मान रहेगा उनका खत सारा मजमून कह रहा है मैं भी राम और शिव का भक्त हूँ दो दिन पहले ही गुर्दीप सप्पल आए हुए थे आप दोनों किसे बात चीत हुई थी बयान दर्श कर आए गये थी अब मुझे जो बताना था मैंने पदेश अद्धर जी को बता दिया है मान निजास्ती ने तिक्ति में जो जाज करवाया था मैंने अपनी बात रख द कोई बात उन्होंने मुझे को सुपर सीट करके किया था बाइपास करके मैंने अपति जर्श कर आई थी इसमें कोई अभधता अशिष्टा नहीं था मैंने उनको हमेशा छोटी बहन के जैसे सम्मान किया था और आज भी मैं भले कांग्रेस पार्टी में जहें नहीं नहीं नहीं को चोटी बाहन के जैसे सम्मान देता हूं धिता रहूंगा मुझे कम से कम आज़स साल की जोटी कि मैं मैं चार साल कौह मैं बताया कि चालीस साल की हैं तो आट-nion का बढ़ा हूं बड़े खुलासे की बात हो रही है दूसरी तरफ क्या कह रहा है सुचिल आनन्द शुक लेही तो सुनी लिया लेकिन इस वक्त दीपक बैज क्या कह रहे हैं लेकिन कहीं चोड़े से विवाद में मैं समझता हूँ कि घर के विवाद को घर में उसको समाप्त किया जा सकता था घर में बातचीत के जरे समाधन किया जा सकता था बाकी तो उनका व्यक्तिकत नेड़े है उस पर मुझे पुछ नहीं कह रही है और इस वक्त सीदे रादिका खेड़ा खुद निउस 18 पर जुट रही है तो सीदे उनी से बात करते हैं और उनी से समझते हैं कि आखिर क्या हुआ था रादिका जी बहुत स्वागत है आपका अभी अभी दिपक बैच आपकी प्रेस कॉन्फरेंस भी आ रही थी और आप अ अगर मैं परिवार होती चोटी बहन होती तो चोटी बहन को गंदी-गंदी डालिया दी जाती हैं क्या पुनीजी हमारे संसकार सभ्यता भारतिया नहीं दी जाती है संसक्रिती में चोटी बहन के साथ अभधरता गाली गलोच उसको तीन आदमी कमरे में बंद कर लेते हैं मैंने तो नहीं ऐसा किसी भी बहन के साथ व्यवार देखा किसी भी महिला के साथ हमारे संसकार 36 गड़ महतारी के संसकार तो ऐसे नहीं है और रही बाद प्रदेश आदत रही है छोटा सा विवाद इनको लग रहा है छोटा सा विवाद तुझी इनके पूर मंत्री सहब को भी लगा था चोटा सा बलतकार लगा था आपको याग होगा उसी कॉंग्रिस में बैट के जांजगीर चापा के प्रद्याशी ने क्या कहा था जो अभी लोग सभा में बंद कर लिया जाता है ती छोटी वो चिलाती रहती है और आप कुछ नहीं करते हैं और आप ही करते हैं आप ही गाली देते हैं और लगातार करते आये हैं और आज की बात नहीं है ये लगातार छे महीने से होता आया है उस छोटी बहन को आपने इतना मजबूर कर दिया कि उसकी हालत ऐसी होगे कि उसको अस्पताल लेकर जाना पड़ा ये छोटी भेहन होती है पता निये च्छे महेंने से चल रहा था है ये सब खुश बिल्कुल पिछले चुनाफ से और मैं लगातार 36 गड़ की नित्रित्व से लेकर हमारी पार्टी के शिश नित्रित्व ये राहुल गांदी जी से लेकर प्रियंका गांदी जी तक यह आवाज बार बार उठाती रही लेकिन मुझे अफसोस नहीं लेकिन मुद्दा तो यह कह आज रहा है कि कोणीनेशन जो कि पवन खेडा का दौरा होना था उसके कोणीनेशन को लेकर बात हुई थी आप लोगों के बीच में यह बात आई कि कोणीनेशन ठीक नहीं था आप से यह भी का गया कि यह काम तो हमारा है यह आप क्यों कर रही है पुनित जी आप भी एक चानल में काम करते हैं, अगर किसी की कोडिनेशन को लेके तकलीफ होती है, तो आप क्या उसको गाली देंगे? क्या आप उसके साथ अभधरता करेंगे? मैंने आज तक ऐसी गालिया नहीं सुनी जो अदमी के मुझ से मैंने सुनी थे, और फिर उसके ब रही हैं, ये भी बात जा रही है, कि महिला हूँ, और महिला को परिशान किया गया, अब देखें महिला तो मैं हूँ, इस पे कोई दोशक है, क्या किसी को महिला हूँ, महिला को परिशान किया गया, महिला को गाली दी गई, महिला को तीन आदमी ने बंद कर दिया, महिला रो लेके 36 गड़ में किसी के अंदर भी रीड की हड़ी नहीं है कि वो महला सम्मान के लिए खड़े हो सके यह जब पूरा विवाद हुआ तो राधिका खेड़ा ने मोबाइल निकाल लिया कि क्या कह रहे हो वीडियो बनाया उनके पास एक वीडियो है ये भी कहा जा रहा है कि वो वीडियो दिखें पूनी जी लगातार ये आदमी अभधरता ये लगातार गाली गलोज हमीशा से करते आया और फिर अगले दिन आके हाथ जोड़के माफी बार बार यह होता रहा लेकिन अब हदे पार हो गई और इतनी गंदी गंदी गालिया और इतनी अभधरता और फिर वीडियो तो मैंने शुरू से बनाया और बहुत राम जी की क्रिपा रही कि मेरा दिमाग चल गया कि जो आदमी लगातार जूट बोलता है और देखे बात यह जो आदमी हर रोज अपने बच्चों की जूटी कस्में खाता है और आप कभी घूम के देखेगा च्छत्तिसगड के जर्नलिस्स से जो वहां का बीट कवर करते हैं उनसे बात करिएगा हर जना बताएगा कि किस तरीके से सुशील आनंद शुकला लगातार गाली गलोज कर जो मेरी आवाज नहीं सुन रहे आप महिला न्याय की बात करते हैं जब आपकी घर की बेटी न्याय मांगती है गुहार करती है तो आप चुप हो जाता है मैंने आप सबने मेरा ट्वीट भी देखा था जब प्रियंका दीदी आई थी यहां पर तो मैने दीदी इसे गुहा लेकिन राधिका खेड़ा भी वही बात है कि बीजेपी जो 36 गड़ में खेल चल रहा है वो यह कहा गया कि जानबूच कर ज्यादा टारगेट काका को किया जा रहा है आप भी काका का नाम ले रही है भूपेश बगेल का दूसरा कि राधिका खेड़ा तो दिल्ली में रहती है और उनकी तो दिल्ली वाले बड़े नेताओं से ज्यादा करीबी रही होगी उनकी बात नहीं सुनी जाएगी मैं तो कही रही हूँ पुनीत जी आपको मैं बताती हूं बात यहां से शुरू नहीं होती है अच्छतिस बड़ मैं अपना कारबार समालने से पहले मैं रामलला के दर्शन करके आई जब मैं अयोध्या में प्रभु श्री राम के दर्शन करके आई तब से ही पार्टी ने म मेरे लिए दिक्कत करनी शुरू कर दी और मेरे से नाराजगी जायस कर दी दिल्ली के नेतरुत में कि मैं रामलला के दर्शन क्यों करके आई चुनाव के समय मैं क्यों फोटो डाली हाला कि जब प्रभु श्री राम की मूर्ती की भी स्थापना हुई थी रामलला की तब भी मेरे घर में सुंदरकाण हुआ था तब भी मुझे डांट पड़ी थी क्यों मैंने फोटो चलाई क्यों मेरे घर में ये सब हुआ जो मुझे कभी समझ नहीं आया कि क्यूं राम जी हमारे अराध्या है मैं जिसकी भी पूजा करो वो मेरा हक है और हमारे देश का सम्विधान हम की बात करती है जब उसी पार्टी का तो उस वजय से मुझे न नीय निदिया जा रहा तो मेरे केंजने नेवaiser कर दिया कर игр लेकिन आप चुप रही लेकिन आप इतने दर दौरान पूरे दौरान आप चुपरही है। आपने कुछ भी नहीं किया 36 गड़ में ये सब कुछ हुआ उसके बाद रादिका खेड़ा को लगा बुरा और रादिका खेड़ा को याद आए राम देखे, ऐसा नहीं है, मैं 36 गड़ में काम कर रही थी, जब ये हालात हुए और जब में ये अभदरता की गई तो मैंने कंप्लेंट करी, मैंने दिल्ली में कंप्लेंट करी, सारे श्रीश नेतित्व को, प्रियंका जी, राहुल जी, सभी को, जैराव रमेश सभी को मुझे 36 चोड़ने को कह दिया गया, लेकिन किसी नहीं नहीं दिया, आप महला नहीं कि अगर बात करते हैं अपने मैनिफेस्टों में तो उसको धरातल पे लेकर आईए, आपकी बेटी के साथ इस्तरी अभधरता हुई, लेकिन एक आदमी की वज़े से, एक भुपेश कक्का क वज़े से, आप अपनी बेटी को न्याय नहीं देना चाहते हैं, जो केंद्रे नेत्रित में मुझे दिल्ली भेजा था, मैं अपनी मर्दी से तो आई नहीं थी, और ये पहली बार नहीं, तीसरी बार मुझे 36 घड़ भेजा गया है, पहले भी चुनाव में विधान सभा के पूरा प्रदेश घुमी, लेकिन जब बारी आई, तो मेरे को गाली दी गई, मुझे अभतता करी गई, लेकिन इसमें आपने एक नाम और लिया, बीच में टोकता जा रहा हूं आपको, उसके लिए सौरी, लेकिन आप एक नाम और ले रही हैं, भूपेश, बखेल, कका, कक जो हैं, वो टार्गेट पर आगे राधिका खीडा के? चौरी बखेश, बखेल, कमाडे मारे कहा है? जब अपने दफ्तर में सबसे सेफ प्लेस में सुरक्षित नहीं है और न्याई नहीं दिया जा रहा है सिर्फ एक गलती बेटी एक गलती की वो प्रभुश्री राम की उपासक है और वो प्रभुश्री राम के दर्शन करने हो तो यह जब बात होई थी यह रादी का खेड़ा बार बार राम पर राम के दर्शन पर आ जाती है लेकिन रादी का खेड़ा कहती है यह भी तू इसी चर्चा में कि छे महीने से मेरे कुछ हो सकता है कि ये पहले से बहुत कुछ तैय हो नहीं जब कमरे में मुझे बंद किया गया वो मैंने बंद किया गया गाली कलोच मैंने करी वहां राम के नाम पर या मंदिर दर्शन को लेकर ऐसी कुछ बात हुई थी कि मैं आप से पूछ रहा हूँ नहीं केंदREE नेत्रित्व की बात हो रहे है क्योंके केंदREE नेत्रित्व लॉद्ध मुझे नयाई देगी यहाँ पर नयाई देगा- Zweer और म We ужеつुछ दिन शोंती बनायी रखी और हर रूप फॉलो किया पार्टी का कि नयाई दिया जाएगा इन्वेस्टिगेशन हो भी लेकिन दीपक बैज ने एक बार भी एक आप मुझे बता दीजे पांच दिन में अगर कोई ऐसा वाक्य होता है क्यों सादमी को शोकॉस नोटिस नहीं दिया एक बार भी शोकॉस नोटिस नहीं द में रोती भी भागती भी गई और मैंने उनको वीडियो भी दिखाया कि देखिये मेरे पास वीडियो है तो तब भी प्रदेश के मुख्या दीपक बैज ने उस आदमी को चाहे बो हो चाहे सचिन पाइलेट हो जिनको मैंने सबसे पहला कॉल लगाने का काम किया और सब आके दूसरा कॉल मैंने भुपेश बगेल जी को लगाया चौथा कॉल मैंने विनोद वर्मा जी को लगाया और यह जो कॉन्वरसेशन जो मैं रही हूं जो किसी ने वीडियो बनाके डाल दिया बहगवान का शुकर शुकर गुजार करते हैं उस आदमी या औरत का भी शुकर तो उस समय का जो वो वीडियो बना है वो समय मैं विनोध वर्मा से बात कर रही है और आप अपनी तकलीफ जाहिर कर रही है रादी का खेड़ा क्या इस मामले पर बखेडा खड़ा कर रही है या फिर उनके साथ इतना अन्याय हुआ तो कानून के साहता लेने वाली कुनी जी आप भी एक भाई पिता बेटे है आपके घर में भी महिला आए है अगर आपकी किसी घर की महिला के साथ इस तरीकी की चीज़ हो तो क्या वो बखेड़ा है अगर एक महिला न्याई की गुहार कर रही है तो वो बखेडा है क्यों मैं सवाल सिंपल सा पूछती हूँ कि क्यों पांच दिन लग गए दीपक बैज को क्यों पांच दिन लग गए केंडरे नित्रित्प को तो वो एक क्यों राहुल जी, क्यों मलिक अर्जुन फढगे जी, क्यों जैराम रमेज जी एक खंडन नहीं दे पाए एक बार उस आदमी को नहीं बोला कि आप तांच दिन जब तक इंवेस्टिगेशन हो रही है आप कार्य भार नहीं समालेंगे, कोई और समालेगा क्यों राहुल जी प्रियंका जी क्यों जब गोहार गई, मैं तो AICC की ओफिस बेरर हूँ, नाशनल मीडिया कोडिनेटर, 24 अकबर रोड में मेरा कमरा है बकायदा AICC की वेबसाइट पर आप मेरा नाम देखे, मैं तो ओफिस बेरर हूँ, तो मैं जब ओफिस बेरर हूँ, मैं जिम्मेदारी किस की हो, हमारे माँ बाग किस पे विश्वास करके हमारे को चत्रिजगर बेखते है, केंद्रे नेटरित, वेकि हमारी सुरक्षा की जिम्मेदा इसके पहले भी आपने क्या ऐसा अनुभव किया? उसके मैं इसके बिल्कुल नहीं चुप रही, मैं कभी चुप नहीं रही हूँ, महैला, मैं न्याय के लिए हमेशा लड़ती आई हूँ और हमेशा अपने पार्टी में भी आवाज उठाती आई हूँ, और ईसे की सazा मुझे मिली हूँ, चुप ही तो रहती होती तो आज वज़े फैसवारता करूं या उसमें बाकी सारी बातों का खुलासा करूं बीजेपी से बात हुई बीजेपी कह रही है कि आईए आपका स्वागत देखिए एक तरफ वो लोग है जो मेरी अपनी पार्टी है जिनको मैंने अपना बाइस साल दिया 17 साल की उमर से जिनके साथ जोड़ी रही है और आज सरफ 17 साल की उमर नहीं पीडियों से जोड़ी है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया राधिका जी